अपने आप को आप कैसे बताएं कि आप क्या हैं, इंट्रोड्यूस करना, इंट्रोड्यूस, इंट्रोडक्शन आपका कैसा हो। जब आप किसी से पहली बार मिलते हैं तो ज़रूरी हो जाता है अपने आप को इंट्रोड्यूस करना, अपने आप के बारे में बताना। तो कैसे करेंगे? उसके लिए आपको अपनी इंफॉर्मेशन देनी होती है। सबसे पहले तो कहाँ से शुरू होता है, अपना नाम। तो सबसे पहला आपका नाम आएगा, उसके बाद अपनी इंफॉर्मेशन आप देंगे, जैसे आप कहाँ से हैं, आप कहाँ से अभी कहाँ से हैं या कहाँ से आए हैं, आपका होम टाउन क्या है। उसके बाद आप क्या करते हैं, करते नहीं हैं तो आप स्टूडेंट हैं तो कौन से सब्जेक्ट्स हैं, किस सब्जेक्ट में पढ़ रहे हैं, और आपकी हॉबीज़ क्या है, आपकी पसंद क्या है, आपके इंटरेस्ट क्या है। ध्यान रहे, जब भी आप किसी को, को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो अपनी उनकी आंखों से आंखें मिलाइए, नज़रों से नज़रें मिलनी चाहिए, तभी आप इंट्रोड्यूस उनको कर रहे हैं ना, किसी और को तो नहीं कर रहे। जैसे यहाँ पर देखिए, ये कहते हैं I am अमन। उसके बाद अगर राहुल कर रहा है वो कहेगा I am Rahul, I am from Agra, या I am Rahul from Agra. एक और चीज़ जोड़ देते हैं, टीना कह रही है my name is Tina, I am from Agra and I am in class eighth और I am in class tenth, जो भी उसका क्लास होगा। यहां पर कह सकते हैं, अब मैं इसको पूरा कह रहा हूं, हाय और hello, I am Anu, I am from Agra और I am from Delhi, I study in class ninth और eighth, I like cricket and I don't like football. ये तरीका हो सकता है इंट्रोडक्शन का। तो हो सकता है कि आप किसी को किसी और को इंट्रोड्यूस करना चाहें। जैसे मान लीजिए ये हैं, इनको ये साहब इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई स्टेज पे आप लाए या किसी को आप इंट्रोड्यूस करा रहे हैं किसी और से, आपके सामने ऑडियंस बैठी है, उनके सामने आप इनको इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं, तो क्या कहेंगे? हाय गाइज या hello there, this is my friend Sonu. ये आ, मेरी फ्रेंड है या मेरा फ्रेंड है सोनू, हम एक ही क्लास में पढ़ते हैं, we study in the same class and she is a good singer. अगर मान लीजिए गाना गाने के लिए बुलाया है या इंट्रोड्यूस कराना, जैसे आपकी कोई पार्टी हो रही है तो किसी को इंट्रोड्यूस कराना है, तो इस तरीके से कर सकते हैं। पहली चीज़ क्या बोलेंगे आप, उनका नाम बोलेंगे, फिर वो क्या करते हैं, काम उनका बोलेंगे, और किस तरीके से आप उनको जानते हैं ये आप बोलेंगे, और कुछ इंटरेस्टिंग उनके बारे में बताइए, जैसे वो क्या करते हैं, है ना, कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे ये जोक बहुत अच्छा सुनाते हैं, और ये कहें कि ये कोडिंग बहुत अच्छी करते हैं, ये सब कह सकते हैं आप। चलिए साहब, जो हमने देखा, अब देखते हैं कि हमने।